हमस्कादोस्तो मैं प्रकाश आपका फ्रिस्वागत आपने यूटुब चैनल प्रकाश रंगवाला में है दोस्तो आज अपने blog में हम बात करने चल रहे हैं एक primer रेंज के बारे में बात करने चल रहे हैं कि सेम क्वाल्टी सेम कॉंटिटी सब कुछ सभी कपनियों में नेरोलैक, बर्जा, डिवलक्स सभी में आता है तो आज हम लोग रिव्यू करने चलने हैं या इसके बारे में जानकरी देने चलने हैं कि प्राइमर क्या होता है दोस्तो प्राइमर होता है एक तरीके का बेस कोड जो की दिवारों पे और वुड पे और आइरन पे सभी पे लगाया जाता है जब नई जीजे होती है तो SAY сторों पे करल रहे हैं कर नां डिख और एक प्रैमर लगा हNS और पे होता साय है जिसें क्या है कि हमारा सते हैं कोर्त पहलत हैं पूरी तरीके से यह दियर से दिखेञा i.e. लूट प्रैमर के लीट्टर से के लिए परिफेग्ट के लें एक लिटर, आधा लिटर, चाल लिटर, दस लिटर, बीस लिटर के पैट में इसली अवलेबल है, ये वूड प्राइमर, एक लिटर में लगभग 65 स्कॉार फिट, एवरेज देता है, मैंदा कवरिंग देता है, पर लिटर, डबल कोट में, दूसरा, इसमें तारपीन का तेल म मिला जाता है, जिसमें की हम लोग इसको मानके चलते हैं, कि लगभग 10% हम तारपीन तिल मिला सकते हैं, 10-12% तक इसको मिला सकते हैं, अच्छे से मिक्स करना कि लोहे के डिबबे में आता है, और ये इसका जो केमिकल होता है, काफी हज़ तक बैठा रहता है, इसको कम से कम 5 इसको अच्छे से mix करना है, mix करने के बाद इसको आसानी से हम wood पे एक या दो coat लगाते हैं, जिससे कि हमारे जब paint लगाते हैं, तो उसकी finish बहुत अच्छी आती है, ठीक है, दोस्तों इसी तरीके से हम red oxide primer के बारे बात करेंगे, red oxide primer जो की लोहे पे लगाने के लिए होता है, लोहे के जितने भी item होते हैं, उस पे लगा जाता है, ये उसका डिबबा है, Asian paint का red oxide metal primer इसको कहते हैं, इसको dilute करने के लिए इसमें भी tarpin तेल या MTO का इस्तमाल किया जाता है, साथ में बहुत से लोग इसमें कुछ thinner भी मिलाते हैं, बट thinner का number जानना बहुत आवश्यक्त ह कि कौन सा thinness में मिलाते हैं, जो कि जल्दी सूख जाए, बट generally इसको देखा गया है कि इसमें red oxide primer में हम लोग tarpin का तेल मिलाके इसको लगाते हैं, इसमें लगभग लगभग हम 10 से 15 परसंट या 20 परसंट तक हम tarpin तेल मिलाते हैं, क्यों जब हवा लगता है सूखता है तो थ चार लिटर, 10 में नहीं आता है, बिक्स लिटर के pack में एशेंट में red oxide primer आशानी से मार्केट में मिलता है, लगाने के तरीका बहुत आसान है, इसमें थोगा सा tarpin till mix करना है, और इसको mix करना है, बहुत आदा है क्यूंकि यह नहीं लगेगा, उसके बाद दोस्तों यह लगा चार से छे घंटे के अंदर आसानी से सूख जाता है दोनों, उसके बाद दोस्तों बात करते हैं हम लोग wall primer की, wall primer की 3 range आती है, interior में 2, exterior में 1, तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं interior wall primer, interior wall primer में 2 variant आते हैं, पहला आता है oil base, यह उसका oil base का डिबबा है, जो की 3 की डिबबे म आता है और इस तरीके से आता है Asian paint का, Asian paint का interior wall primer, अंदर लगाने का wall primer, दोस्तों जहां बहुत से wall में लामी पुट्टी लगती थी, लामी मुट्टी मतलब हो सान के, या acrylic पुट्टी लगा जाती है, या हम cement पुट्टी को भी लगा सकते हैं, उसके बाद पहले और बाद में बहुत से painter oil primer का इस्तमाल करते हैं, माना यह जाता है कि oil primer लगाने पर बहुत ही मजबूत finish आती है, लगने पर उसकी जो finish आती है, बहुत ही मजबूत रहती है, जिसके वज़े से लोग लगाते हैं, और नीचे की जो गंदगी है बहुत अच्छे से छिप जाती है, मतब लगाते हैं, तो ऐसा नहीं कि इसके उपर हम water-based paint नहीं लगा सकते हैं, लेकि इसके उपर आसानी से water-based paint चढ़ जाता है, लगाने के तरीका वही है कि इसमें एक लिटर में लगबग हम 300-400 ml tarpene tail mix करते हैं, अच्छे से mix करेंगे, कि पाच मिट तक फेट किने के बाद इसक पानी से wall पे लगाया जा सकता है, एक लिटर में covering लगबग इसकी 60-65 square feet area cover करती है, single coat में, दूसरा आता है दोस्तों इसके बाद water-based primer, water-based primer की packing ये है, नीदे रंका डिबबा आता है, Asian paint का true care, इंटीर वाल पे बना, अंदर के लिए आता है, अंदर लगाने के लिए बहुत ही superior माना गया है, बहुत पुराना, बहुत ही genuine primer है, single coat लगाया जाता है, एक लिटर में एक लिटर पानी mix किया जाता है, पत्ता लगाया जाता है, इसको लगाने का सबसे बड़ा फायता ही होता है, कि paint और पुट्टी के बीच में ऐसे film तयार कर देता है, कि जिसमें कि आप आपको दोनों chemical आपस में reaction ना करें, और आपका paint जो है, बहुत अच्छे तरीके से wall पे finish होके दिखाई पड़े, water primer की जो packing होती है, वो एक लिटर, चार लिटर, दस लिटर, बीस लिटर में आसानी से market में मिल जाती है, इसको लगाना बहुत आसान है, कोई इसमें technical काम नह बहुत ही superior primer माना जाता है, ये interior primer से बहुत ही मजबूत माना जाता है, इसमें बहुत से ऐसी चमता होती है, जो हलकी hair cracks दरारों को भर देती है, प्लस बाहर जो मजबूत exterior paint लगता है, उसको बहुत अच्छे से protect करती है, आपके wall पे, दोस्तों primer लगाने का benefit ये भी होता है, क इसकी finishing बहुत अच्छी आती है, जब आप paint लगाते है, paint की covering बढ़ जाती है, बहुत से contractor ये बहुत से customer है, जो कि primer को बिल्कुल ही तहरीज नहीं देते हैं, या बहुत ही उसको सही नहीं समसते हैं कि ठीके बिना primer के ही paint लगा जाते है, बट मेरा recommend है कि आप लोग primer को लगा इसके अलावा damp sheet primer और जो बहुत से जो नहे तरीके के waterproof primer वो सब चले आ रहे हैं, वो ऐसा interior के ही range है, फिर इसके अंदर फिर बड़ी range आ जाती ही, वो तो अलग matter है, लेकिन जो traditional चला आ रहा है Asian paint का सारा जो primer, जो basic primer इसे कहेंगे, wood primer, red oxide primer, interior wall primer, solvent based, इसको solvent based primer कहते हैं, interior wall water based, exterior wall water based आता है, बाहर के लिए water based paint लगता है, और water based ही primer लगता है, बाहर oil based primer नहीं लगता, packing हमने बता दी किस तरीके से होती है, तो बाकी सभी कंपनियों में, Asian, Neurolex, Dewlex, Berger, सभी में एक तरीके कहीं, यह basic primer आते ही आते हैं, जो oil primer है, वो तीन के डिब्बे में आते हैं, चाहे आप एक लिटर लिजे, चाहे चाहे चाल लिटर, चाहे दस या बीस लिटर, बट water-based primer जो है वो प्लास्टिक के डिब्बे में आते हैं, तो दोस्तों एक यह हमने आपको बताया कि primer किस तरीके से होता है, क्या होता है, किस तरीके से इसको use करना है, कितनी covering है, और दूसरा इसमें एक चीज़ और बहुत बड़ी बात है कि इसको जो primer एक बार हम करना है, क्योंकि धीरे-दीरे इसमें हावा लगने से सुखने भी लग जाता है, तो दोस्तों आज अपने ब्लॉग में हमने आपको बताया primer के बारे में और बताया कि इसको किस तरीके से use करना है, दोस्तों अगर मेरी वीडियो पसंद आ रही है, तो प्लीज लाइक जरू चैनल को आज अपने व्लॉग में इतना रखते हैं, थैंक्यू वेरी मस्ट, चैहिन!